पुछ का प्रतान दर्ज होते हैं यह गुदर का लाव है फरुक अबाद में बीते 9 दिसंबर को हुई महिला की मौत का मामला लगातार गहराता ही जा रहा है महिला की मौत के मामले को लेकर परीजनों ने उसके सस्रॉाल वालों पर ही सवाल खड़े कर दिये हैं साथी परिवार वालों ने महिला की मौत के लिए उसके पती और सस्रॉाल वालों को जिम्मेदार ठहराया है दरसल जन्पत अलिगट के थानल सिविल लाइन निवासी ने रिपोर्ट दर्ज कराई कि उनकी बहन इम्राना को शादी के बाद से ही उनके पती और सस्रॉाल वाले दहेश की मांग को लेकर फ्रताडित कर रहे थे उनका आरोप है कि बीटे 9 दिसंबर को उन्हें पता चला कि उनकी बहन की मौत हो गई जब उन्होंने अपनी बेहन के सस्राल वालों से उसकी मौत को लेकर सवाल पूछे तो उन्होंने इस मामले में कोई संतोष जुनक जवाब नहीं दिया इसी के कारण महीला के परिवार वालों ने उसके शब को कब्र से निकलवा कर दुबारा पोस्ट माटम कराय ज़ाने की मांगी मही परिवार वालों के शुकायत के आधार पर DM ने SDM गौरफ शुकला की मौजूदगी में कबर खुदवा कर शब को दोबारा पोस्ट माटम का आदेश दिया मृतिका के भाई का कहना है कि उसकी बहन की मौद हादसे में नहीं हुई बलकि उसे मारा गया पर हमने उसे क्विश्चन भी किया सबस्पहलों नाक लगने शाइए नाक पर कोई चोड़ा कोई निशान नहीं मारते पर तीन चान निशान बंदा गड़ेगा एक निशान आना चाहिए जिसकी वजह से वह कोई तसलीब जवाब नहीं दे सके काफी तू तू मैमें रही काफ कि मार्ची तक हुथ है करनि हमें सबस्टस एकिए झाए यह इसा यहां वैसा नहीं नहीं कि आप सबस्की तक हुआ शड़ाद। जो उनको नहिलाने का उसका टाइम आया जो देखा तो बहने आप भी आया कि नाक से मुझसे खुन आया कि और उनको बताया कि और भी जिसम पर चोटों के निशान मौझूद है कि वो इतना टाइम होगा इतना इन लोगों का प्रेशर था कि हम तो थोड़ी सी लोगा है लिए कर दो कि पूरा इनके सब रिश्यारां खुटा कर रखाता है लो कि किसी को बता रहे थे कोई का रिश्यार है कि मैं CBI में मैं हो रेल वेक्यों क्या है उनकी वी मोजुद है जल्ली यल्दी में लागए लुदी में यह व्या टाइने करा दिया लेकिन जिसे पहले टां थी त सब्सक्राइब कर दोसरी जवाज है कि आप में कोई गारी बताती है आई लेट नाइट इनकी घर पर जिसमें कुछ लोग आए जो मेरे भारी बहन जो हैं बाई जिसम काभी बारी थी इनकी मां की भी सहत ऐसी नहीं है यह दो लोग मिलकर उसका कुछ बिकार सकें तो अंदेश जानकारी के नुसार डॉक्टर सुमित शाक्या और डॉक्टर रमीद अगरिवाल के पैनल में हिम्राना का पोस्ट माटम किया था मौत का कारण इस पस्ट नहोंने पर ज्वाज के लिए विसरा को सुरक्षित रखा गया था साथ ही महिला के माथे पर चोड का निशान पाया गया था इसी आधार पर महिला के शफ को कबर से निकाल कर दोबारा पोस्ट माटम के लिए भेश दिया है फरुखबास से दिलीप कटी हार की रिपोर्ट